आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
इस क्वेश्चन में बेसिकली कह रहा है कि for the moon to cease to remain the earth satellite तो इसका मतलब ये है कि अगर हम नहीं चाहते कि हमारा जो मून है वो अर्थ का सैटेलाइट रह जाए तो हमको इसकी ऑर्बिटल वेलोसिटी को कितने फैक्टर से इंक्रीज करना पड़ेगा, ये हमको बेसिकली बताना है। तो अगर हम देखें तो हमारा जब ये ऑर्बिट में मूव कर रहा है तो इसकी कुछ काइनेटिक एनर्जी होगी और कुछ पोटेंशियल एनर्जी होगी मून की। तो हम अगर क्या करें, इस मून को इतनी वेलोसिटी प्रोवाइड कर दें कि इसकी जो टोटल एनर्जी है वो ज़ीरो हो जाए, यानी बेसिकली हम इसको एस्केप वेलोसिटी प्रोवाइड करते हैं तो ये हमारा क्या करेगा, अर्थ के अर्थ के ग्रेविटेशनल पुल को एस्केप कर जाएगा। तो अगर अब हम देखें तो यहाँ से हम निकाल सकते हैं कि कितनी वेलोसिटी हमको देनी पड़ेगी ताकि वो एस्केप कर जाए। तो हम उसको निकाल लेते हैं, वहाँ से हमको पता चल जाएगा कि कितने फैक्टर से हमको वेलोसिटी इंक्रीज करनी पड़ेगी। तो अगर हम देखें तो जो उसकी टोटल एनर्जी होगी उस पॉइंट पे, उसको हम लिख सकते हैं minus G M M by R और plus half M V orbital का स्क्वायर। तो ये हमारी क्या होगी, ये हमारी टोटल एनर्जी होगी मून की जब ये ऑर्बिट में हमारा रिवॉल्व कर रहा होगा। ये वी ऑर्बिटल मतलब ऑर्बिटल वेलोसिटी हो गई, M small M mass of moon है, कैपिटल एम अर्थ का मास है, आर अर्थ के सेंटर से मून की डिस्टेंस है और जी हमारा क्या है, वो तो हमारा ग्रेविटेशनल कांस्टेंट है। तो ये टोटल एनर्जी हो जाएगी। अब हम क्या कर सकते हैं कि हमको टोटल एनर्जी ज़ीरो करनी है तो हम काइनेटिक एनर्जी को बढ़ा दें। बेसिकली अगर वो इस ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी के बराबर हो गया तो हमारी क्या आ जाएगी, अगर हमारी इसकी वेलोसिटी हमको मिल जाएगी वहाँ से। तो ये जो ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी है हम इसको लिख सकते हैं G M M by R, ये तो उस पॉइंट पे सेम ही रहेगी। अब काइनेटिक एनर्जी को हम बढ़ा के वी एस्केप के बराबर कर दे रहे हैं, मतलब वेलोसिटी को बढ़ा के, तो ये हो जाएगा हमारा हाफ एम वी एस्केप का स्क्वायर इज इक्वल टू, यहाँ से क्या होना चाहिए, ये टोटल एनर्जी ज़ीरो आनी चाहिए। तो यहाँ से अगर हम कैलकुलेट करें तो वी ई की वैल्यू क्या आ जाएगी, under root two G M by R के बराबर। तो ये वी एस्केप की वैल्यू आ गई। और ऑर्बिटल वेलोसिटी की वैल्यू हम जानते हैं क्या होता है, under root G M by R के बराबर होता है। तो अगर हम यहाँ से देखें तो रूट टू टाइम्स हमको इंक्रीज करना पड़ेगा, तो बी ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।